नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी के साथ आज हम बात करेंगे SHOULD के बारे में, OUGHT TO के बारे में और HAD BETTER के बारे में। जी हाँ, हमने मस्ट को पढ़ लिया, मस्ट को पढ़ लिया। मस्ट एक ऐसा शब्द है जो एडवाइस के लिए, ऑब्लिगेशन के लिए, नेसेसिटी के लिए, रूल्स के लिए एंड इम्पोर्टेंट टू मी के लिए प्रयोग किया जाता है। इसी एडवाइस के लिए SHOULD और इसी एडवाइस के लिए OUGHT TO का भी प्रयोग किया जाता है। ध्यान से सुने एक बात क्या है कि मान लीजिए कोई क्वेश्चन आ गया आपके पेपर में, इसके चार ऑप्शन में अगर ये तीनों हैं, ठीक है, SHOULD है, OUGHT TO है, मस्ट है, तो तो आप क्या सोचेंगे, ये डिफरेंस सोचने का प्रयास करेंगे। अगर तीनों में से कोई भी एक है तो आप वही को क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। यानी तीनों ही एडवाइस के लिए आते हैं, एग्जामिनर का जो मन करेगा वो आपसे फिल करवाएगा, चाहे वो एक ऑप्शन में दे दे, चाहे दो, चाहे तीनों इस तरह के वर्ड जो है ऑप्शन में दे दिए जाए तो भी। तो देखते हैं, SHOULD को हमने पहले देख लिया है और OUGHT TO के साथ आज डिफरेंस क्रिएट करना है और हैड टू के साथ डिफरेंस क्रिएट करना है। तो पहले SHOULD को रिवाइज कर लेते हैं। जैसे हमने SHOULD को एडवाइस के लिए जो है वो यूज किया था, you should, you should buy, you should buy the black shirt, it suits you, कि तुम्हें जो क्या है ब्लैक शर्ट बाय करनी चाहिए, खरीदनी चाहिए, क्योंकि ब्लैक जो तुम, तुम्हें सूट करता है। ये क्या था, एक सामान्य एडवाइस थी, ठीक है, जो एक्सटर्नल थी, कोई खरीदे तो खरीदे, नहीं खरीदे तो सही है। Everyone should visit the place, it's really beautiful, ये मेरा ओपिनियन है। ओपिनियन के लिए हम जो SHOULD का प्रयोग करते हैं, यानी everyone should visit the place का मतलब है यह बढ़िया जगह है, यहाँ पर आना चाहिए हर एक इंसान को। तो ये मैंने अपने ओपिनियन के अकॉर्डिंग कहा। You should have done it, criticise कर रहे हैं किसी पास्ट की मिस्टेक को क्रिटिसाइज करते हुए कहते हैं कि we should have done it का मतलब हमें ये करना चाहिए था, हमने ये नहीं करा। तो आप ध्यान में रखेंगे पास्ट की जो है वो हैबिट, पास्ट किसी, किसी मिस्टेक को क्रिटिसाइज किया जाता है। प्रोबेबिलिटी के और guest should be here soon, है ना, गेस्ट जल्दी ही आ जाएंगे, है ना, जल्दी जल्दी काम कर लो। प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबल है, ये संभावनाएं बढ़ रही है यहाँ पर कि वो जल्दी ही आने वाले हैं, you should take care of it. तो ध्यान रखेंगे ये हमारा SHOULD था। अब देखिए अगर हम बात करें SHOULD और OUGHT TO की, तो जनरली जो है वो क्या है, एडवाइस के लिए प्रयोग किए जाते हैं, बोथ दोनों एक ही सेंस में प्रयोग किए जाते हैं। जब हम 10वीं क्लास की किताब को पढ़ेंगे तो उसमें ऐसे लिखा होगा कि डिफरेंस बिटवीन मस्ट एंड, एक हो जाएगा SHOULD और एक हो जाएगा OUGHT TO। और हमें किताबों के अकॉर्डिंग ही चलना चाहिए, इस, इस, इसके अकॉर्डिंग, यानी हम जो स्कूल वाली किताबें हैं उनके अकॉर्डिंग हमें चलना चाहिए। तो ये देखिए कि मस्ट और OUGHT TO और SHOULD एक साथ लिखे हुए, इसका मतलब वो क्या बताना चाह रहा है कि जनरली इन दोनों में, इन दोनों में कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है। हाँ, एक बात हम कह सकते हैं कि जब हम मस्ट को प्रयोग कर रहे हैं तो वो कार्य जो है वो ऑब्लिगेटरी है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, उसमें जो क्या है लाइफ रिस्क है, उसमें क्या है किसी बात का क्या हो सकता है, नुकसान हो सकता है, ठीक है, ये बातें हैं। यहाँ पर कोई नुकसान नहीं होगा। यहाँ SHOULD का प्रयोग जब हम कर रहे हैं इसका मतलब हम एक्सटर्नल जा रहे हैं, ठीक है, और OUGHT TO का प्रयोग कर रहे हैं तो हम इंटरनल हो रहे हैं। ठीक है, ये कहानी है कि SHOULD जो है एक्सटर्नल होता है, कोई कार्य करे तो हमारी एडवाइस माने तो माने, नहीं माने तो नहीं माने। लेकिन OUGHT TO का प्रयोग जब हम करेंगे तो हम इंटरनल जाएँगे, यानी कि हम ये बोलेंगे कि यार तुम्हें ये करना चाहिए, ये, ये ना सही बात है, आपको ये करना है। इंटरनल का मतलब क्या हो जाता है कि ऐसी परिस्थितियाँ जिसमें हम जो है किसी एडवाइस को इंटरनली, अ, सामने वाले को कन्वे करते हैं। ठीक है, तो ये फर्क होता है। देखिए, you should buy the book, तुम्हें ये किताब खरीदनी चाहिए, you ought to buy the book, तुम्हें ये किताब जो है वो खरीदनी चाहिए। दोनों का सेंस सेम है, दोनों सही है, there is no any doubt. फिर देखिए, everyone should attend the class और everyone ought to attend the class, दोनों ही सही है, कोई गलत नहीं है इसमें। यानी कहते हैं कि जब एक सामान्य एडवाइस दी जाती हो जिसमें क्या हो, ऑब्लिगेशन नहीं हो, जरूरी नहीं हो, लाइफ रिस्क नहीं हो, नुकसान नहीं हो, तो हम क्या करते हैं, OUGHT TO या SHOULD दोनों में से किसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। ध्यान से देखेंगे इस बात को। उसके बाद देखिए कि SHOULD और OUGHT TO में जो है वो थोड़ा डिफरेंस है, वो क्या है। OUGHT TO is more formal. OUGHT TO जो है वो पुराने समय में, आजकल अगर बात की जाए तो OUGHT TO का प्रयोग ज्यादा फॉर्मल परिस्थितियों के लिए किया जाता है, SHOULD इतना फॉर्मल नहीं है। SHOULD के कंपैरिजन में OUGHT TO जो क्या है ज्यादा फॉर्मल है, फॉर्मल वे के अंदर बोला जाता है उसको। ठीक है, दूसरी बात, we can not make negative. ठीक है, नेगेटिव वैसे तो हम बना सकते हैं, ठीक है, लेकिन जहाँ पर देखिए पहला वी SHOULD do this ये सही है, तो we ought to do this ये भी सही है। नेगेटिव जो है ना, हम एब्रीवेटिव फॉर्म जो बनाते हैं वो उसकी बात की जा रही है। अब देखिए वी शुडंट do this, हमने क्या बना दिया इसको, शुडंट बता दिया, लेकिन यहाँ लिखना पड़ेगा we ought not to do, यहाँ OUGHT not to do लिखना पड़ेगा। अगर हम ओटंट लिख रहे हैं, ओटंट टू do this, तो ऐसी कहानियाँ जो है वो क्या हो जाती है, इनकरेक्ट हो जाती है, ऐसा सेंस नहीं ओटंट। ठीक है, ठीक है, इस तरह का कोई मैटर जो है वो हाँ नहीं होता ओटंट। उसके बाद कहते हैं we can not make interrogation, इससे इंटेरोगेटिव नहीं बना, बनेगा। ठीक है, जैसे कहा जाता है वी ना SHOULD we do this, जैसे वी SHOULD do this का क्या बन गया, SHOULD we do this, क्या ये हमें करना चाहिए। अब देखिए we ought to do this, ought we to do this, ये, ये अच्छा सेंस नहीं दे रहा। मैं ये नहीं कहता ये बिल्कुल गलत है, लेकिन मैं ये नहीं, ये बिल्कुल कह रहा हूँ कि ये जो है वो सेंस अच्छा नहीं है बिल्कुल भी, यूज ऑफ मॉडल अप्रोप्रिएट नहीं है। तो हमने क्या देखा कि एब्रीवेटिव फॉर्म जो है, जैसे है ना, एम को, अ, अ, जैसे आर को आरंट बना दिया, इज को इजेंट बना दिया, विल को वोंट बना दिया, ठीक है, वोज को वोजेंट बना दिया, वरंट बना दिया, इस तरह से हम ओटेंट नहीं बना सकते। ठीक है, इस तरह की बात हम नहीं कर सकते, इस तरह के हम जो है वो फॉर्म्स को नहीं ट्रांसफॉर्म कर सकते इसको, तो ये ध्यान में रखेंगे। उसके बाद देखिए जरा कि OUGHT TO का प्रयोग मोरल एडवाइजेस के लिए जो है वो किया जाता है, जो कि इंटरनल होती है।
कुछ किताबों में यह भी लिखा होता है कि OUGHT TO का प्रयोग जो किया जाता है वो किया जाता है संवैधानिक जो भी बातें होती है, मोरल वैल्यूज जो होती है उसके लिए। और कुछ एक परिस्थितियाँ ऐसी होती है कि जब हमारा सब्जेक्ट आईवी होता है तब हम OUGHT TO का प्रयोग करें तो ज़्यादा इंटरनल वाली बात हो जाती है। ठीक है, we ought to respect our teachers, we ought to salute the national flag, we ought to obey our parents and we ought to work hard for success. ये बातें हैं कि ये सारी मोरल वैल्यूज कह लीजिए, संविधान वाली बातें कह लीजिए, इनके लिए OUGHT TO का प्रयोग करते हैं। यहां पर हमने देखा कि जब हम SHOULD और OUGHT TO का कंपैरिजन करते हैं तो इनमें जो है वो बहुत बड़ी, अ, जो है वो डिफरेंस नहीं है, बहुत बड़े-बड़े डिफरेंस नहीं है। जैसे मस्ट का प्रयोग करा, जैसे हम मस्ट का प्रयोग करते हैं SHOULD और OUGHT TO के साथ अगर कंपैरिजन करें तो मस्ट ऐसे होगा कि you must consult the doctor, ठीक है, जैसे हमने पिछली क्लास में पढ़ा। दूसरा, we must wear helmet while riding a bike, helmet पहनना चाहिए, अदरवाइज क्या हो सकता है, नुकसान हो सकता है, लाइफ रिस्क हो सकती है। अच्छा, we should wear the helmet, ये भी सही है, लेकिन ये एक्सटर्नल है, कोई पहने तो पहने, कोई we OUGHT TO का मतलब यार पहनो, जरूरी है ये, ठीक है। लेकिन यहां पर मस्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सब, सबसे ज्यादा सही क्या रहता है, मस्ट ही रहता है। अगर यह हम ये कहें कि we must close the doors at night, जैसे पिछली क्लास में देखा, तो SHOULD क्लोज जो है वो हम, हम इसको कहने तो कंपैरिजन में करके देखें तो SHOULD नहीं आएगा, मस्ट ही आएगा वहां पर, ठीक है। एक सेंटेंस देखिए, we space revise our lesson before exam, we space revise our lesson before exam. अगर हम बात करें मस्ट की, ठीक है, we space छोड़ा, ठीक है, रिवाइज और सिलेबस बिफोर एग्जाम, अगर ये सेंटेंस है तो आप ये सोचिए कि मस्ट का प्रयोग ऑब्लिगेशन के लिए होता है, नेसेसरी के लिए होता है और इंपॉर्टेंट टू मी के लिए होता है या रूल के लिए होता है। ये चार बातें ध्यान में रखेंगे आप, ठीक है, जैसे पिछले क्लासेस में देखते हैं। तो मस्ट का प्रयोग किया, SHOULD का मतलब एक्सटर्नल एडवाइस कोई करे तो करे, कोई नहीं करे तो नहीं करे, OUGHT TO moral values के लिए, तो OUGHT TO को एक बार यहां से हटा दो, ठीक है। पहले आप ये सोचेंगे कि हमें इन चार चीजों से अप्लाई करने से पहले अगर इनमें हमारे ऑप्शन में अकेला ओट ही आए तो क्या करेंगे, बिल्कुल ओट कर सकते हैं, we ought to revise our syllabus before exam. अकेला SHOULD आए तो ये भी कर सकते हैं, अकेला मस्ट आए तो ये भी कर सकते हैं। अगर हम SHOULD और मस्ट को एक साथ दे दें, तीनों में से जो एक आएगा वो इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये एक एडवाइस है। अगर हम ये देखें मस्ट और SHOULD और OUGHT TO में से मस्ट और SHOULD आ जाए तो हमें देखना है, ठीक है, कि इनमें से या एक्सटर्नल एडवाइस में कौन सा। अगर मैं आप सभी को ये कहूं कि वी है ना, you space revise your syllabus before exam, ठीक है, मैं आपसे कहूँ तो मैं ऐसे नहीं कहूँगा कि एक्सटर्नल है, कोई माने तो माने नहीं, ठीक है। एक स्टूडेंट टीचर जो है वो उसमें कुछ ना कुछ इंटरनल होता है, कोई ना कोई जो है वो है ना इंटरनल होता है, एक्सटर्नल नहीं होता स्टूडेंट टीचर, ठीक है। इसलिए मैं SHOULD का प्रयोग यहाँ पे नहीं करूँगा। SHOULD ऐसे होएगा, you should be there on time, है ना, ऐसे हम नहीं कह सकते क्योंकि हम जो है वो क्या है, एक्सटर्नल नहीं है, हम इंटरनल है। तो अगर हम बात करें SHOULD और मस्ट में, तो आप देखिए ये ऑब्लिगेशन है क्या, ये जरूरी है क्या, ये जरूरी ही है क्या कि आपने करना ही करना है, नहीं तो फाइन लग जाएगा, नहीं है। नेसेसरी है क्या, ये भी हम नहीं कह सकते। इंपॉर्टेंट टू मी है क्या, ये बात सही है, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। If I revise my syllabus, है ना, once before exam it would be better for me, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। ये रूल है क्या? रूल तो बिल्कुल नहीं है। क्या रूल है क्या कि सिर्फ उसी को एग्जाम में, एग्जाम में प्रवेश दिया जाएगा जो क्या होगा, रिवाइज करके आएगा? नहीं है, ये रूल नहीं है, ठीक है। A student space bring admit card in the exam. अब देखिए इस और इस सेंटेंस में पहचानिए, फील करिए, we space revise और सिलेबस बिफोर एग्जाम, ये इंपॉर्टेंट टू मी है। नेसेसरी को हम कह सकते हैं, ऑब्लिगेशन ऑब्लिगेटरी है क्या, होना ही होना है क्या, ये जरूरी है क्या करना, नहीं है। तो नेसेसरी और इंपॉर्टेंट टू मी हो सकता है, रूल नहीं हो सकता। लेकिन इसको बात करिए, a student space bring admit card, ये इंपॉर्टेंट टू मी है क्या, नहीं, ये पहले रूल है कि एग्जाम में अगर एडमिट कार्ड नहीं होगा तो क्या होगा, हमें एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, दोनों में मस्ट का प्रयोग कर सकते हैं अपने। क्यों कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर तो ये इंपॉर्टेंट टू मी है और यहाँ पर क्या है, ये रूल है। अगर रूल है तो ऑब्लिगेशन है, नेसेसरी है, ये भी कह सकते हैं। यहाँ ऑब्लिगेशन नहीं कर सकते। ऑब्लिगेशन का मतलब है बाध्यता इस तरह की कि अगर आप करते हो तभी आगे की एक्टिविटी होगी, अदरवाइज नहीं होगी। तो ये साधारण सा कंसेप्ट है, ये मस्ट, SHOULD और OUGHT TO के बीच में, इसको हमें ध्यान में रखना है। इजी वे में समझेंगे, बहुत ज्यादा बड़ी कहानी हो, मस्ट ठीक ठाक चल रहा है, OUGHT TO SHOULD का प्रयोग करें, ठीक है। आप जब भी देखोगे यहां पर all the candidate shall bring admit card, या तो ऑर्डर मान के शैल होगा या जो है वो एज ए रूल और इंपॉर्टेंट नेसेसरी मानकर यहां पर मस्ट का प्रयोग होगा। आप ये ध्यान में रखेंगे, एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड के पीछे लिखे इंस्ट्रक्शन जो पड़ी है। अब देखिए SHOULD और HAD BETTER के अंदर जो है वो क्या फर्क है। देखिए मैं दो बातें बोलता हूं, you had better finish your work on time और you should finish your work on time. दोनों सेंटेंस में OUGHT TO भी लगा सकते हैं, यहाँ पर ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। हमने लिखा you should finish, तुम अपने काम समय पर करना तो करना चाहिए तुम्हें। HAD BETTER अच्छा होगा कि तुम कर लो। यहां ध्यान रखिए, otherwise you will be dismissed.
जब HAD BETTER का प्रयोग करते हैं तो हमें कोई चॉइस नहीं होती, वो काम हमें पूरा करना ही होता है। You had better do this, you have no other choice. ठीक है, जैसे मैं कई बार एग्जांपल देता हूँ ये क्लासरूम में कि जैसे हम कई बार क्या है कहीं जाते हैं, रिश्तेदार यहाँ पर अपने घर पे जाते हैं या फिर घर से आ रहे होते हैं, तो घर वाले एक बार बात बोलते हैं, देखो लेट हो रहा है, अंधेरा हो रहा है, या तो तुम अभी निकल जाओ या फिर जो रुक जाओ आज आज, ऐसी बात बोलते हैं। वो क्या कहना चाहते हैं, you had better go now, अच्छा होगा कि जल्दी जाओ, तुम्हारे लिए अच्छा है कि जल्दी चले जाओ, यहाँ पर कोई चॉइस नहीं है, तुम्हें जल्दी जाना ही पड़ेगा। You HAD BETTER का प्रयोग, you SHOULD हो सकता है लेकिन you HAD BETTER में ज्यादा है, otherwise you will be hurt, है ना, you will be hurt, अगर अदरवाइज तुम्हें क्या हो सकता है, नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि अगर HAD BETTER का प्रयोग कर रहे हो तो आप ये ध्यान में रखिए कि कोई ना कोई बैड कॉन्सिक्वेंस जो है हमारे साथ हो सकता है। अगर नहीं हो सकता है, ऐसा कोई चांस नहीं है। जैसे हम ये बात कहें कि it's twelve o'clock, you space sleep now. अब देखो इसमें you SHOULD sleep now और you had better sleep now, तो हमें यहाँ पर HAD BETTER sleep now, बारह बज गए हैं, अब अगर नहीं सोओगे तो सुबह परेशानी हो सकती है, ना नींद पूरी होगी, तो HAD BETTER का प्रयोग किया जाएगा। बैड कॉन्सिक्वेंस क्या होगा कि हम जो अपने हमने आराम का समय पूरा नहीं कर पाएंगे। तो यहां पर SHOULD और HAD BETTER में एक ही फर्क है कि SHOULD और HAD BETTER दोनों का कंपैरिजन किया जाए ना, तब SHOULD का प्रयोग हम तब करेंगे जब कोई बैड कॉन्सिक्वेंस न हो, कोई बुरी घटना न हो हमारे लिए जो साधारण चल रहा हो। लेकिन HAD BETTER का प्रयोग हम तब करेंगे जब हमें कुछ ऐसा फील हो जिससे हमें ये पता चले कि आगे आने वाले समय में परेशानियां बन सकती है। कुछ लोग कहेंगे कि सर अगर बैड कॉन्सिक्वेंस है तो कुछ नुकसान होने वाली बात है तो मस्ट नहीं कर सकते। यहां पर मैं बात कर रहा हूं SHOULD और HAD BETTER की, सिर्फ दो बात, दो बातों की, क्योंकि ये एक जैसी सी परिस्थितियों के अंदर प्रयोग होते हैं। ये कहानियां आप याद रखेंगे। पूरी वीडियोस को एक साथ रिवाइज करने का प्रयास करें। जैसे हमने तीन दिन में तीन वीडियोस डाली है, सिर्फ एडवाइस के सेंस में ही डाली है, तो इन तीनों को एक साथ पढ़ के क्लियर करने की कोशिश करें ताकि आपके हर चीज जो अच्छे से माइंड में सेट हो जाए। ध्यान से सुने, must, should, ought to, had better, पहले तीन एक साथ है, ठीक है, पहले तीन एक साथ है। अगर हम बात करें मस्ट, SHOULD और हम बात करते हैं OUGHT TO, ये तीन परिस्थितियां एक साथ आएगी, ठीक है। ये तीनों एडवाइस के लिए प्रयोग होते हैं और तीनों को ही जो हमें ध्यान में रखना है कि ये तीनों एडवाइस के लिए होता है, चाहिए के सेंस में होंगे। अब मैंने इसका बता दिया अलग से, इन दोनों का अलग से बता दिया। दूसरी बात क्या होगी, दूसरी बात इन दोनों से रिलेटेड है, ये अलग कहानी है।
होती सेम सी परिस्थितियां, लेकिन इसका कंपैरिजन सिर्फ SHOULD के साथ ही होता है, HAD BETTER का, मस्ट और वगैरह के साथ हमें नहीं करना, अदरवाइज परिस्थितियां और ज़्यादा वर्स्ट हो सकती है। तो ये सारी बातें हैं, आप ध्यान से देखेंगे, इनको अच्छे से पढ़ेंगे और जो है वो ज़्यादा जानकारी के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल पे। You can and English Academy always आपको अच्छे से अच्छे मैटर प्रोवाइड करवाने के प्रयास जो करती रहेगी। शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट के माध्यम से कुछ गुरुजी कह रहे थे सर आपको बताया गया था, बोला गया था कि ये टॉपिक हमें करना है, तो हमने बिल्कुल जो है वो करवा रहे हैं उन चीज़ों को। आगे भी ऐसे ही चलता रहेगा, बस बने रहिए और प्रयास करते रहिए अपनी सफलता के लिए। सफलता निश्चित है अगर एफर्ट्स अच्छे हैं तो। मिलते हैं अगले क्लास में, धन्यवाद।